Bihar में क्या जेडीयू के अंदर गुटबाजी तेज हो गई है? अशोक चौधरी और ललन सिंह, जिनको दो ध्रुव माना जाता था, दुश्मन के तौर पर पेश किया जाता था, वो अचानक से क्या खिचड़ी पका रहे हैं, इस पर बात करेंगे। विजेंद्र यादव जो कि जेडीयू के बड़े नेता हैं, वो आज किस बात पर बिफर गए, गुस्सा गए, कहां से उनका नाम फोटो गायब था जिसको वो पचा नहीं पाए, इसको लेकर क्या विवाद हुआ, इस पर बात करेंगे। साथ ही लोकसभा चुनाव हार चुकी Rohini Acharya कहां से विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही हैं और क्या इस पर उनकी पार्टी के जो शीर्ष नेता हैं लालू यादव, Tejashwi Yadav, वो तैयार होंगे, इस पर विस्तार से बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ होंगे हमारे वरिष्ठ साथी पंकज जी। पंकज जी, बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद, thank you.
JDU को लेकर लगातार चर्चाएं जारी हैं। हाल फिलहाल में हमने चर्चा देखी कि क्या Nitish Kumar अलग होंगे, और उसके बाद ये तो साफ हो गया कि अभी ऐसी कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही, मगर पार्टी के अंदर जो गुटबाजी है वो तेज़ होती जा रही है। ललन सिंह और जो अशोक चौधरी हैं उनकी अलग खिचड़ी पक रही है। विजेंद्र यादव पार्टी की एक बैठक में थे, नाराज़ हो गए कि भाई बताइए चुनाव को लेकर इतनी बड़ी मीटिंग चल रही है, मैं इतना सीनियर नेता और जो पोस्टर लगा है उसमें मेरी फोटो ही नहीं है, इस बात को लेकर नाराज़ हो गए। तो बड़ी खींचतान से नजर आ रही है, क्या कारण, क्या चल क्या रहा है जेडीयू में?
देखिए, विजेंद्र यादव नाराज हुए ये खबर तो ठीक है, आज सुर्खियों में है।
हम्म
वजह यह है कि विजेंद्र यादव और Nitish Kumar के बीच में केमिस्ट्री बहुत अच्छी है, आपको बता दूं।
हम्म
और विजेंद्र यादव लंबे समय से ऊर्जा मंत्री हैं, तो ये जो पावर, जो बिहार में कहा जाता है कि अब 24 घंटे बिजली रहती है, तो विजेंद्र यादव समझ लीजिए कि Nitish Kumar के इस ड्रीम प्रोजेक्ट का अहम हिस्सा रहे।
हम्म हम्म
और अगर आप कहें तो सुपौल के सबसे बड़े नेता यही माने जाते हैं उस इलाके के।
जी।
तो विजेंद्र यादव की पार्टी पर बहुत मजबूत पकड़ है, Nitish Kumar के साथ बड़े अच्छे संबंध हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि जेडीयू की आज बैठक थी, बैठक में कई दिग्गज नेता मौजूद थे, उसमें विजेंद्र यादव का बाहर पोस्टर में फोटो नहीं लगना, उनके नाम की चर्चा नहीं होना, विजेंद्र यादव को नागवार गुजरी।
हम्म
और उसके बाद विजेंद्र यादव जब पहुंचे भी तो उन्होंने नाराजगी जाहिर कर दी कि जब मैं हूं ही नहीं तो समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्यों आया हूं यहाँ पर, मुझे बुलाया क्यों गया है, जब मैं पार्टी में नहीं हूं तो मुझे मेरा यहाँ आने का मकसद क्या है।
हम्म जी। हम्म
और आप समझ सकते हैं कि इस नाराजगी में इशारे इशारे में उन्होंने सारी बातें कह दी।
हम्म
तो निश्चित तौर पर उनकी नाराजगी संजय झा से रही होगी जो कि कार्यकारी अध्यक्ष हैं, उससे ज़्यादा नाराजगी रही होगी उमेश कुशवाहा से जो कि प्रदेश के अध्यक्ष हैं, और साथ ही साथ वहाँ अशोक चौधरी भी मौजूद थे, संजय सिंह जिनको गांधी कहा जाता है वो भी मौजूद थे।
जी।
और इस मीटिंग की शुरुआत से पहले Nitish Kumar भी पहुंचे थे, जो ऑफिस बियरर थे, उन सबसे उन्होंने मुलाकात भी की।
हम्म
तो इस मीटिंग को इस लिहाज से इम्पॉर्टेंट माना जाता है कि आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए क्या तैयारियां हैं, किन रणनीति पर लड़ना है, कैसे कैंडिडेट का सिलेक्शन करना है, क्या अहम मुद्दा रखना है, किस तरह की बातें करनी है, इन तमाम चीज़ों पर बातें होनी थी, इसलिए इस मीटिंग को बुलाया गया था।
जी, बड़ी मीटिंग थी।
लेकिन सौरभ, ये तो सबको पता चल गया कि आज विजेंद्र यादव नाराज रहे, पर सौरभ क्या आपको मालूम है कि जेडीयू में गुटबाजी किस तरीके से तेज हो चुकी है?
यही जनता जानना चाहिए।
और जेडीयू में गुटबाजी इस तरीके से तेज हो चुकी है कि पोस्ट लोकसभा इलेक्शन जो अशोक चौधरी और ललन सिंह में बात नहीं होती थी, दोनों दो धुर कहे जाते थे, और ललन सिंह को जब नीचा दिखाना होता था तो Nitish Kumar बड़ी ही चालाकी से अशोक चौधरी को तवज्जो देने लगते थे।
जी। हम्म हम्म जी। हम्म।
वो अशोक चौधरी और ललन सिंह में इन दिनों बहुत छन रही है, जबरदस्त खिचड़ी पक रही है।
अच्छा, क्या कहानी है?
और आपको बता दें, आप हैरान हो जाएंगे कि दोनों बहुत जबरदस्त दोस्त हो गए और दोनों की इस तरह की अंडरस्टैंडिंग बन गई है कि पार्टी में दोनों एक साथ आ गए।
हम्म। अच्छा।
वैसे मैं आपको बता दूं कि जब तक जेडीयू बीजेपी के साथ नहीं आई थी, एनडीए में नहीं आई थी, तब तक ललन सिंह और विजेंद्र यादव इस पक्ष में थे कि आरजेडी के साथ कदम से कदम मिलाकर चलना है।
हम्म हम्म। जी।
लेकिन जब बीजेपी के तरफ आ गए और बीजेपी की सरकार में, एनडीए की सरकार में ललन सिंह मंत्री बन गए, तो उनकी भाषा किस तरह से बदली है, कैसे प्रधानमंत्री का गुणगान करते देखे जाते हैं, और ललन सिंह जिस तरीके से तेजी से पीएम के नजदीक जा रहे हैं, उससे आप समझ सकते हैं कि वो अपना पूरा इमेज मेकओवर कर रहे हैं। वो समझ रहे हैं कि 5 साल केंद्र में मंत्री बने रहना है तो प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह से शानदार बेहतर संबंध रखना होगा, और इस बेहतर संबंध के दम पर वो जेडीयू के भीतर भी ताकतवर रह सकते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी।
इसलिए आप देखिए कि ललन सिंह ने एक ऐसी व्यवस्था शुरू कर दी है जिसको देख करके कई लोग भौचक्के हैं, हैरान हैं कि ललन सिंह ने क्या जबरदस्त अपना स्टैंड बदला है।
हम्म। जी।
पर यह सिर्फ बीजेपी के साथ अपने रिश्ते को ही ललन सिंह ने नहीं बदला है, जेडीयू के भीतर भी अशोक चौधरी, ललन सिंह, कहा यह जाता था कि जमुई में अक्सर अशोक चौधरी चले जाते थे, ललन सिंह नाराज होते थे। जमुई से शिकायत मिलती थी ललन सिंह को, और ललन सिंह ने कई बार अशोक चौधरी को कहा भी था। एक बार तो दोनों के बीच कहा सुनी ठीक ठाक हो गई थी, जो कि मीडिया में भी बात आई थी, और अशोक चौधरी ने यह कह दिया था कि आपके कहने से मैं नहीं रुकने वाला, मैं जाऊंगा वहां पर।
जी। हम्म
कहा यह भी जाता था कि अशोक चौधरी बरबीघा चले जाते थे, बरबीघा के विधायक सुदर्शन काफी नाराज हो जाते थे, क्योंकि सुदर्शन सिंह को डर लगता था कि अशोक चौधरी अपने दामाद को वहां से चुनाव लड़ा सकते हैं, सायन कुणाल को। तो ये जो सुदर्शन सिंह हो चाहे जमुई हो, इन सब के नेता जो कि ललन सिंह के काफी करीब माने जाते थे, वो ललन सिंह को शिकायत करते थे। ललन सिंह उस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, लेकिन ललन सिंह राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से हट गए।
जी। हम्म
आपको याद होगा वो जो 30 दिसंबर की घटना थी, 29 दिसंबर, 30 दिसंबर, और ये जैसे ही 2023 बीत रहा था, बड़े ही नाटकीय तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष को बदल दिया गया था।
हम्म
और दरअसल राष्ट्रीय अध्यक्ष को बदलने का मतलब ही था कि जेडीयू कुछ और सोच रही है, और जेडीयू कुछ और सोच रही है, इसलिए Nitish Kumar खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए।
हम्म
अब देखिए कहानी बड़ी दिलचस्प हो गई।
जी।
कहानी दिलचस्प ये हो गई है कि अब अशोक चौधरी और ललन सिंह दोनों एक साथ आ गए, दोनों की दोस्ती जबरदस्त हो गई।
हम्म जी।
इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि देखिए बीजेपी के साथ सेतु का काम करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है संजय झा को।
जी।
संजय झा जेडीयू के कार्यकारी अध्यक्ष हैं।
हम्म
अब कहा यह जाता है कि बीजेपी में उनके शानदार संबंध हैं और खासतौर पर अमित शाह के पास उनका एक्सेस जबरदस्त तरीके से।
हम्म
ललन सिंह इस बात को समझ चुके हैं, इसलिए ललन सिंह ने मंत्री बनकर के अपना एक्सेस, अपने संबंध बेहतर करने शुरू कर दिए और वो दिखाई भी पड़ता है।
जी। हम्म
तो ललन सिंह को यह लग रहा है कि जो इंपॉर्टेंस संजय झा का रहता है बीजेपी के तरफ आने को लेकर के, उस जगह को मैं भी तो फिल इन कर सकता हूं।
हम्म जी।
इसलिए यहां पर कंपटीशन की बीजेपी किसको तवज्जो ज्यादा देती है, तो यहां पर अंदर अंदर जरूर कुछ ना कुछ चल रहा है।
हम्म जी।
लेकिन लड़ाई की बड़ी वजह आप कह लीजिए तो वो समस्तीपुर को लेकर के। दरअसल अशोक चौधरी महेश्वर हजारी को हटाना चाहते थे।
हम्म
महेश्वर हजारी, ये बात आपको याद होगा, महेश्वर हजारी के बेटे सनी हजारी समस्तीपुर से कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े।
जी। हम्म प्रत्याशी। हम्म जी।
महेश्वर हजारी अपने बेटे को लगातार मदद पहुंचा रहे थे और महेश्वर हजारी जो है अशोक चौधरी की बेटी एनडीए की उम्मीदवार थी।
हम्म
लेकिन अशोक चौधरी की बेटी भी किससे चुनाव लड़ रही थी? एलजेपी रामविलास से।
जी।
तो समझिए कि अशोक चौधरी चाह रहे थे कि हर हालत में महेश्वर हजारी को समस्तीपुर से जेडीयू से हटा दिया जाए, उनको सजा दी जाए।
हम्म जी।
लेकिन पार्टी के भीतर जबरदस्त बैलेंसिंग एक्ट हुआ। बैलेंसिंग एक्ट क्यों हुआ? क्योंकि जिस तरीके से अशोक चौधरी ने अपनी बेटी को एलजेपी रामविलास से टिकट दिलवा दिया, आप कहें तो ये बात Nitish Kumar को भी बहुत समझ में नहीं आई।
जी।
Nitish Kumar को भी लगने लगा कि हमारे दो कद्दावर मंत्री अशोक चौधरी और महेश्वर हजारी दोनों अपने बेटी और बेटे को एक अलग अलग पार्टी से चुनावी मैदान में उतार दिए, और ये बात Nitish Kumar को अच्छी नहीं लगी, ये मैं आपको बता सकता हूं।
हम्म बिल्कुल, बड़ी बात है। जाहिर सी बात है।
अब आप समझिए कि ठीक है, अशोक चौधरी की बेटी एनडीए की उम्मीदवार थी, लेकिन जेडीयू के तो उम्मीदवार नहीं थी।
जी।
अशोक चौधरी एलजेपी रामविलास जिसके मुखिया चिराग पासवान है, और चिराग पासवान के संबंध पूर्व में <coughs> Nitish Kumar से अच्छे नहीं रहे, ये पूरा देश जानता है।
<laughs> जी, पूरा प्रदेश क्या पूरा देश जानता है।
अब उस पार्टी में सामंजस्य बिठा करके अपनी बेटी को उतार देना, वो निश्चित तौर पर Nitish Kumar को एक बार खटका तो जरूर होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और दूसरी तरफ सन्नी हजारी के लिए उनके पिता महेश्वर हजारी ने कांग्रेस से बैटिंग कर ली, लालू प्रसाद यादव से सेटिंग कर ली और उन्होंने अपने बेटे को उतार दिया। और उसके बाद कहा यह जा रहा था कि महेश्वर हजारी के खिलाफ एक्शन होगा, लेकिन अभी तक तो कोई एक्शन हुआ नहीं है, वो अपने पोजीशन पे जस का तस बने हुए हैं।
जी।
इसलिए कहा जा रहा है कि अशोक चौधरी भी जिस तरह का एक्सेस रखते थे सीएम के पास, क्योंकि सीएम बार बार मैसेज देते रहते हैं, वो उनके बारे में कहा जाता है ना कि एक भुंजा पार्टी होती है, तो भुंजा पार्टी में वही लोग सम्मिलित होता है जो उनके करीब होता है।
हम्म। अच्छा।
अगर आप करीब होंगे तो आपको बुला लिया जाएगा, आप करीब नहीं होंगे, किसी बात से सीएम नाराज हो गए तो आपको नहीं बुलाया जाएगा।
हम्म। तो मैसेज भी चला गया।
तो ये जान लीजिए। तो बीच में कुछ दिनों तक ऐसा हुआ कि अशोक चौधरी जो कि लोकसभा चुनाव तक या उससे पहले तक बहुत नजदीक दिख रहे थे, लोकसभा चुनाव के बाद भी जब सरकार बनी तो बहुत नजदीक दिख रहे थे। कहा जा रहा है कि सीएम दोनों से नाराज हुए कि आखिरकार दोनों ने अपने बेटी और बेटे को आगे बढ़ाने के लिए जिस परिवारवाद के नाम पर के खिलाफ सीएम अक्सर मुखर रहे हैं, और मुझे लगता है इकलौता ऐसा क्षेत्रीय दल है Nitish Kumar का जो कि दावे से कह सकता है कि हमने परिवारवाद को आगे नहीं बढ़ाया।
ठीक बात है। बिल्कुल ठीक बात।
उन्होंने अपने बेटे को कोई ऐसी जगह नहीं दी है जिसको लेकर के कहा जाए कि वो परिवार, जी हाँ, परिवारवाद को बढ़ावा दे रहे हैं।
जबकि पार्टी के भीतर लगातार डिमांड होती रहती है।
अब समझिए कि ये दो प्लेयर महेश्वर हजारी, अशोक चौधरी, ये दोनों का इंटरेस्ट क्लैश कहां होता है? समस्तीपुर में।
हम्म।
और सिर्फ इन्हीं का इंटरेस्ट क्लैश नहीं होता है, एक और उस इलाके के बहुत बड़े नेता हैं जिनका नाम है विजय चौधरी।
जी। <laughs> जी।
अब विजय चौधरी को भी ये बात ठीक नहीं लगी जो कि हमारे सूत्र बताते हैं कि कैसे अशोक चौधरी ने अपनी बेटी को वहां उतार करके वहां के पॉलिटिक्स में दखल देना शुरू कर दिया।
हम्म। जी।
आप इस बात को समझ रहे हैं?
बिल्कुल।
ठीक है, वो सीट सुरक्षित है, लेकिन सराय रंजन से ही जीतते हैं ना विजय चौधरी।
हम्म। जी।
तो विजय चौधरी उस पूरे इलाके में कौन डीएम होगा, कौन सीओ होगा, कौन बीडीओ होगा, कौन एसपी होगा, कौन डिप्टी एसपी होगा, कौन ऑफिसर आएगा, किसको काम मिलेगा, इस सब पर वर्चस्व किसका रहता था?
जी।
ये तो विजय चौधरी तय करते थे, लेकिन अब वहां कौन पहुंच गया? अशोक चौधरी पहुंच गए। अशोक चौधरी अपनी बेटी के जरिए पॉलिटिक्स तो वहां करेंगे ही ना, उनका इंटरेस्ट तो दिखेगा ही ना।
जी।
तो कहा यह जाता है कि अब के टाइम में जेडीयू में इस तरह का ग्रुप बना है कि एक तरफ विजय चौधरी, महेश्वर हजारी, ये सब एक तरफ आ गए, और दूसरी तरफ आप कहिए, हाँ, विजय चौधरी, महेश्वर हजारी, संजय झा, इन लोग का एक ग्रुप है, और दूसरी तरफ आप कहिए तो अशोक चौधरी और ललन सिंह, इन दोनों के बीच में खिचड़ी पकने लगी।
जाहिर सी बात है। जी।
अब देखिए, खिचड़ी पकने लगी तो चूंकि केंद्र में भी अब बीजेपी के नजदीक कौन, तो पहले तो कहा जाता था आरसीपी सिंह थे, तो आरसीपी सिंह पार्टी से निकल गए।
जी।
उसके बाद संजय झा हैं, तो संजय झा को मंत्री बनाने की बात थी, लेकिन Nitish Kumar ने ललन सिंह को मंत्री बना दिया।
हम्म।
ललन सिंह मंत्री बनते ही बीजेपी से रिश्ते सुधारने लगे। जो काम संजय झा ही कर सकते थे एकमात्र जेडीयू में रहते हुए, वो काम ललन सिंह करने लगेंगे तो उनका इंपॉर्टेंस और बढ़ सकता है।
जी।
वो काम अशोक चौधरी करने लगेंगे तो उनका इंपॉर्टेंस भी बढ़ सकता है।
जी।
इसलिए अब इस तरह का पॉलिटिक्स होता जा रहा है कि एक तो स्थानीय पॉलिटिक्स और दूसरा केंद्रीय राजनीति। आप दोनों को मिला जुला करके देखेंगे तो आपको एक बात समझ में आ जाएगी कि किस तरह की गुटबाजी है। और पिछले दिनों 3 दिन तक अशोक चौधरी दिल्ली में रुके थे, लेकिन उनकी मुलाकात अमित शाह से नहीं हो पाई।
बिल्कुल।
वो अमित शाह से मिलना चाहते थे।
हम्म।
मुझे यह पुख्ता पता है कि अशोक चौधरी भी अपने सोर्सेस के जरिए बीजेपी के टॉप लीडरशिप से संबंध सुधारना चाहते हैं, बेहतर करना चाहते हैं, नजदीक जाना चाहते हैं।
हम्म।
<coughs> तो आप समझ सकते हैं कि बीजेपी से बेहतर संबंध करने की वजह से निश्चित तौर पर उनका इंपॉर्टेंस पार्टी के भीतर भी बढ़ेगा।
हम्म। जी।
और अब सिर्फ बेहतर संबंध के लिए संजय झा जाने जाते हैं, लेकिन अशोक चौधरी को लगता है अगर हमारा भी बेहतर संबंध हो गया तो हमारी भी स्थिति और सुदृढ़ होगी।
तो एक रेस सी चल पड़ी है कि बीजेपी से बेहतर संबंध किसके हैं।
उसी तरीके, जी हाँ, और उसी तरीके से ललन सिंह को भी लगता है कि हम बेहतर संबंध कर लें तो हमारी स्थिति हमारे गृह जिले में भी अच्छी होगी और जेडीयू में भी अच्छी होगी।
हम्म।
इसलिए आप ललन सिंह की भाषा सुन लीजिए।
जी।
और सबसे बड़ी बात यह है कि ललन सिंह को जिस तरह से लोगों ने जिताया है, इस बार ललन सिंह का पूरा डाउट क्लियर हो गया है कि दरअसल इस बार उनको किन लोगों ने वोट दिया और किन लोगों ने वोट नहीं दिया। इसलिए ललन सिंह अब आप समझ चुके हैं कि बीजेपी से बेहतर रिश्ता रखना ही उनकी राजनीति को भी सूट करता है, उनकी पार्टी में भी उनका कद बढ़ाए रखेगा, और इसलिए ललन सिंह उस रास्ते में काफी आगे बढ़ चुके हैं। और जहां तक समस्तीपुर का सवाल है तो समस्तीपुर में निश्चित तौर पर विजय चौधरी और अशोक चौधरी के इंटरेस्ट का क्लैश हो रहा है, इसलिए वहां पर विजय चौधरी अशोक चौधरी दोनों अलग अलग रास्ते चल पड़े हैं।
बिल्कुल।
तो अशोक चौधरी और ललन सिंह साथ आ गए हैं, विजय चौधरी और संजय झा साथ आ गए हैं, क्योंकि ये पार्टी के भीतर भी जो नूरा कुश्ती होती है, रस्सा कशी होती है, वो जारी है।
हम्म। जी। हम्म।
और महेश्वर हजारी जिनको निकाले जाने की बात कही जा रही थी, उनको नहीं निकाला गया। अशोक चौधरी बहुत चाह रहे थे लेकिन महेश्वर हजारी को नहीं निकाला गया, क्योंकि उस इलाके में अशोक चौधरी को भी कैसे बैलेंस रखा जाए, इसलिए महेश्वर हजारी को पार्टी में बनाए रखा गया है।
हम्म। हम्म।
तो आप पूरी राजनीति समझ गए होंगे कि आखिरकार समस्तीपुर से लेकर दिल्ली तक किस तरह की राजनीति चल रही है और जेडीयू के भीतर गुटबाजी क्यों तेज हो गई।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। अद्भुत है, मतलब ये जेडीयू के अंदर की राजनीति कह लीजिए इसको, चाहे बिहार की राजनीति कह लीजिए, वो अद्भुत है। और कैसे एक दूसरे के लिए कील कांटे बिछाए जा रहे हैं, आगे बने रहने की, बीजेपी से संबंध बनाए रखने की होड़ है, वो अद्भुत है। अब बात करते हैं Rohini Acharya की। लोकसभा चुनाव लड़ी, चुनाव हार गई। उससे पहले उनकी एक तस्वीर बड़ी वायरल होती थी जिसमें वो लालू प्रसाद यादव के साथ खड़ी दिखती हैं और बताया जाता है कि किडनी उन्होंने डोनेट की थी लालू प्रसाद यादव को, सिंगापुर में ऑपरेशन हुआ था, जिसके लिए उनकी काफ़ी चर्चा भी हुई, सब कुछ हुआ। और उसके बाद उनकी पॉलिटिक्स में एंट्री होती है, लोकसभा चुनाव हारती हैं। अब कहा जा रहा है कि फिर से उनके लिए प्रयास किया जाएगा, विधानसभा चुनाव में वो दांव आजमाएंगी। सही बात है?
देखिए, निश्चित तौर पर मेरे सूत्र ये बताते हैं कि Rohini Acharya का दिल और दिमाग पॉलिटिक्स में रच बस गया है।
हम्म। अच्छा।
ये बात और है कि छपरा सारण से वो बहुत नैरोली हारी हैं, बहुत कम मार्जिन से हारी हैं, लेकिन अब वो पॉलिटिक्स करना चाहती हैं।
हम्म। हम्म।
ये बात भी सच है कि उनके पति सिंगापुर रहते हैं, वो अभी सिंगापुर में हैं, लेकिन Rohini Acharya पॉलिटिक्स करना चाहती हैं।
जी।
दरअसल जब उन्होंने अपने पिता को अपना किडनी डोनेट किया, उसके बाद से Rohini Acharya को एक आदर्श पुत्री के तौर पर देखा जाने लगा।
जी।
लालू प्रसाद की पुत्री है। पहले तो मीसा भारती का नाम होता था और कहा जाता था कि मीसा भारती पॉलिटिक्स में रच बस गई हैं, तो वो तो दिखता है।
जी।
लेकिन Rohini Acharya भी छपरा से लड़ी, जहां से उनके पिता लड़े थे, तो छपरा से वो हार गई हैं। लेकिन Rohini Acharya फिर से विधानसभा चुनाव में चुनाव लड़ेंगी। और आपको ये बता दें कि परिवार के भीतर भी गुट है, जैसे जेडीयू के भीतर गुट है तो परिवार के भीतर भी गुट है, और परिवार के भीतर गुट है तो एक तरफ कहा जाता है कि Tejashwi Yadav हैं और दूसरी तरफ कहा जाता है कि मीसा भारती हैं, तेज प्रताप यादव हैं, और सारी कई बहनें हैं, कई बहनों के भी पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं या उनके पतियों के पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं।
अच्छा। हम्म। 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 जी।
तो मीसा भारती के तरफ ज्यादा लोग हैं, क्योंकि Tejashwi Yadav को बहुत बड़ा बना दिया गया। लालू प्रसाद यादव की विरासत को Tejashwi Yadav संभालेंगे ये तो साफ दिखता है।
बिल्कुल क्लियर है वो तो।
लेकिन आप अगर लोकसभा चुनाव में भी नजर डालेंगे तो आप देखेंगे कि मीसा भारती के लिए प्रचार करने या नॉमिनेशन के दिन तेज प्रताप यादव पहुंचते हैं। दरअसल मेरे सूत्र बताते हैं कि Tejashwi Yadav नहीं चाहते थे कि मीसा भारती लोकसभा का चुनाव लड़े, क्योंकि मीसा भारती राज्यसभा की सदस्य थी और अभी 4 साल टेन्योर और बचा हुआ था।
सदस्य थी पहले ही। जी,
अब आप समझिए, एक तरफ मीसा भारती लोकसभा का चुनाव जीत जाती है, लेकिन दूसरी तरफ राज्यसभा का सीट गंवाना पड़ता है, क्योंकि वो सीट फिर बीजेपी के कोटे में चली जाती है।
हाथ से निकल गई। जी।
तो इधर आपका नुकसान फायदा हुआ, उधर नुकसान हो गया। तो तेजस्वी ऐसा नहीं चाहते थे।
बिल्कुल।
तेजस्वी Rohini Acharya के पक्ष में थे, पर मीसा भारती को चुनाव लड़ाना नहीं चाहते थे। लेकिन मीसा भारती भी बड़ी बेटी है।
नहीं, आपने जो गुटबाजी वाली बात बोली तो Rohini Acharya किसकी तरफ है?
हाँ, वो Rohini Acharya Tejashwi Yadav के तरफ है।
अच्छा।
Rohini Acharya को पिता भी मानते। देखिए, पिता माता का तो कर्तव्य ये होता है कि वो अपने परिवार को एकजुट रखना चाहता है, लेकिन अगर आप अंदर खाने किस तरह की ग्रुपिंग है तो उस बात को आप जान लीजिए कि मीसा भारती एक तरफ है, तेज प्रताप यादव एक तरफ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और कहा यह जाता है कि मीसा भारती के जो पति शैलेश यादव हैं, उनका भी पॉलिटिकल एम्बिशन है और शैलेश यादव भी पर्दे के पीछे खेल खेलते हैं, इस तरह की बात होती है। लेकिन आरजेडी में ये अब स्टैब्लिश हो चुका है कि नेता Tejashwi Yadav ही हैं, पर Tejashwi Yadav को अगर किसी से थ्रेट होता है या उनकी बातों को कोई काटने की क्षमता रखता है तो वो मीसा भारती रखती है, क्योंकि उम्र में बड़ी है, उनके पास राजनीतिक अनुभव ज्यादा है, डॉक्टर भी हैं, पढ़ी लिखी भी हैं, तो सारे क्वालिफिकेशंस उनके साथ हैं।
बिल्कुल। जी।
केवल ये हो रहा था कि पिछले 2 बार से वो चुनाव हार जा रही थी, तो ये जो चुनावी राजनीति में वो उतरने का प्रयास कर रही थी पर वो जीत नहीं रही थी, तो इसलिए इस बार फिर से वो चुनाव लड़ी और इस बार वो जीत गई।
इसीलिए शायद वो उतरी। जी।
और उन्होंने रामकृपाल यादव, जो कि कभी लालू प्रसाद यादव के बेहद करीब थे, उनको चुनाव हरा करके मैदान मारा।
तो जो एक बॉक्स खाली था वो टिक हो गया उनका।
तो वही इसी बात को समझ लीजिए। तो दरअसल कहा यह जाता है, अगर आप पार्टी के अंदर कई लोगों से बात करेंगे तो आपको पता चलेगा कि Tejashwi Yadav चाहते थे कि हर हाल में रोहिणी जीते, लेकिन रोहिणी हार गई हैं। अब Rohini Acharya को उतारने की प्लानिंग चल रही है, योजना चल रही है।
सीटें कौन सी होंगी, विधानसभा सीटें कौन सी होंगी?
जी हाँ, दो सीट की बात चल रही है जहां से Rohini Acharya उतर सकती है।
अच्छा।
अभी वहां से दूसरे लोग विधानसभा के सदस्य हैं, आरजेडी के पास ही वो सीट है, महुआ सीट आपको बता दें आरजेडी के पास ही है।
अच्छा, सीट आरजेडी के। अच्छा।
लेकिन 2015 में तेज प्रताप यादव वहां से जीते थे और 2020 में तेज प्रताप यादव फिर हसन चले गए, वहां से जीत गए, लेकिन 2015 में तेज प्रताप यादव जीते थे।
अच्छा।
फिर 2010 में आरजेडी ही जीती है, 2005 में भी आरजेडी जीती है, तो आरजेडी का बड़ा महत्वपूर्ण सीट माना जाता है।
मजबूत सीट हुई।
तो इस बार कहा जा रहा है कि महुआ से Rohini Acharya को उतारा जा सकता है या सोनपुर से Rohini Acharya उतर सकती है मैदान में।
अच्छा।
तो इन दोनों सीट से Rohini Acharya को उतारने की संभावना बहुत प्रबल है। पार्टी के भीतर एक ग्रुप मानता है कि चूंकि Rohini Acharya का दिल अब पॉलिटिक्स में रच बस गया है, उनको लगता है कि पॉलिटिक्स में आना चाहिए और लालू परिवार में कई ऐसे लोग हैं जो पॉलिटिक्स में आना चाहते हैं।
हम्म।
तेज प्रताप यादव पहले से हैं, Tejashwi Yadav सब लालू प्रसाद यादव के बाद Tejashwi Yadav हैं, ये एस्टैब्लिश फैक्ट है।
हम्म। हम्म।
कुछ दिनों तक काफी घमासान रहा भी जब लालू प्रसाद बीमार थे, लेकिन लालू प्रसाद जब ठीक होकर के आए तो उन्होंने सारी चीजों को ठीक कर दिया और Tejashwi Yadav को अपने बाद का नेता बना दिया।
जी।
ये अब पार्टी के कैडर्स के बीच में मैसेज है।
बिल्कुल।
लेकिन मीसा भारती भी इस बार जीती हैं, उनका भी पॉलिटिकल एम्बिशन है। कहा जाता है कि जो पार्लियामेंट्री बोर्ड बनाया गया उसके नेता के तौर पर आपको याद होगा औरंगाबाद से अभय कुशवाहा जीते हैं, तो कुशवाहा के बीच में एक पॉजिटिव मैसेज देने के लिए अभय कुशवाहा को बनाया गया।
हम्म। जी। जी।
लेकिन कहा यह जाता है कि सारी मीटिंग जो होती है दरअसल मीसा भारती चेयर करती है, मीसा भारती का ही चलता है। वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चूंकि वो लालू प्रसाद की बेटी है तो पार्लियामेंट्री बोर्ड में भी उन्हीं का चलता है, पर सिंबॉलिकली अभय कुशवाहा तो है ना, इस बात से कौन डिनाई कर सकता है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो ये समझ लीजिए। और अब Rohini Acharya विधानसभा पहुंचेंगी तो तेज प्रताप यादव, Tejashwi Yadav ये दोनों जीतते हैं, उसके बाद लालू परिवार से एक और Rohini Acharya विधानसभा पहुंच सकती हैं।
हम्म।
और उसके बाद आपको पता है विधान परिषद में तो खुद राबड़ी देवी हैं, तो वो तो हैं ही। तो इस तरीके से कहा जा रहा है कि लालू परिवार से Rohini Acharya दो जगह से चुनाव लड़ सकती हैं, दो में से एक जगह, या तो वो महुआ हो सकता है या फिर वो सोनपुर हो सकता है।
बिल्कुल।
और कहा यह भी जा रहा है कि छठ के बाद Rohini Acharya आएंगी और वो अपने लिए माहौल बनाना शुरू करेंगी, जिस जगह से वो चुनाव लड़ेंगी वहां लोगों से मिलना जुलना शुरू करेंगी, आरंभ करेंगी और फिर वो चुनावी मैदान में होंगी।
बिल्कुल। तो महुआ या सोनपुर या कोई और सीट, कौन सी सीट होगी, इस पर हमने चर्चा की। Rohini Acharya मैदान में फिर से उतरना चाहती हैं आपकी बार विधानसभा के जरिए। देखिए अब जनता, आप जनता जनार्दन है, आप फैसला करेंगी कि उनका भविष्य क्या रहता है। बाकी जेडीयू के अंदर जो खटपट चल रही है वो भी समझाने का पूरा विस्तार से प्रयास किया पंकज ने। आपको ये बातचीत कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। देखते रहिए TV9 digital. शुक्रिया।